नमस्कार, जय सिया राम, जय माता के मित्रों। और कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप अच्छे से होंगे। मेरे प्यारे भक्तों, आज मैं आपको sansar ka sabse saktishali mantr बताने जा रहा हूं, जिस मंत्र का ब्रह्मा विष्णु महेश और सारी सृष्टि उसी मंत्र का जाप करती है और उसका गुणगान करती है। मित्रों, जब मैं अपने गुरु से दीक्षित हुआ था तो इस मंत्र का सारा रहस्य मेरे गुरु ने मुझे समझाया कि इस मंत्र के अंदर कितनी ताकत है और इस मंत्र से हर व्यक्ति अपनी हर परेशानी से मुक्ति पा सकता है, चाहे वो अपनी कितनी भी परेशानी में घिरा हुआ हो, चाहे संसार की कितना भी बड़ा संकट उसके ऊपर आ गया हो, इस मंत्र को जाप करते करते सारे संकटों से मुक्ति मिल जाती है। और ये इतना चमत्कारी मंत्र है। मित्रों देखिए, संसार में इतने मंत्र हैं, जितने देवी देवता हैं और उतने ही सबके अलग-अलग मंत्र हैं, लेकिन हमें कौन से मंत्र का जाप करना चाहिए जिससे कि हमारी सारी परेशानियां भी खत्म हों और हमें मोक्ष का मार्ग मिले। मित्रों, इन सभी बातों की जानकारी के लिए एक अच्छे गुरु की तलाश होनी चाहिए। अगर आपके पास एक अच्छा गुरु है तो आपको मोक्ष का मार्ग बताएगा, सदमार्ग पर चलाएगा और आपके जीवन के सारे अंधकार मिटा सकता है। मित्रों, जो लोग कहते हैं कि इस सृष्टि में परमपिता परमात्मा नहीं है, मित्रों ऐसा तो कदापि हो ही नहीं सकता कि बिना भगवान के कहते हैं कि पत्ता तक नहीं हिलता। तो वास्तविक सच्चाई यही है कि बिना उसके इशारे के कोई भी कार्य नहीं हो सकता। लेकिन इंसान को परमपिता परमात्मा ने जन्म दे करके छोड़ दिया है। जन्म दे करके कर्म का साथी वो नहीं है। कर्म तो इंसान करेगा तो इंसान ही भरेगा। उसका कार्य है सृष्टि की रचना करना, लेकिन सृष्टि में जो रचना की है वो इंसान, पशु या पक्षी क्या कर रहा है वो सब देख रहा है। आपको क्या करना है, आपको इंसान का एक जन्म दिया है, अच्छा बुरा आप सब जानते हैं, आपको दृष्टि दी है, बुद्धि दी है, ज्ञान दिया है, जिससे कि आप अपने विवेक से समझ करके कि हमको अच्छा करना चाहिए, बुरा करना चाहिए, वो सही करना चाहिए। मित्रों, अगर आप अच्छा करेंगे तो आपको अच्छा फल मिलेगा, अगर बुरा करेंगे तो उसका आपको दंड मिलेगा, उसका भुगतान करना पड़ेगा। इसलिए जो लोग कहते हैं कि परमपिता परमात्मा नहीं है, तो मुझे आप बताइए कि सूरज चांद सितारों का है कहाँ बिजली घर बना हुआ, जो पल भर को धोखा नहीं देता, कहाँ कनेक्शन जुड़ा हुआ। मित्रों, घर में एक बल्ब जलाने के लिए तमाम बिजली के खंभे लगाए जाते हैं, तमाम तार खींचे जाते हैं और एक बिजली घर से उसका कनेक्शन जोड़ा जाता है, तब घर में एक बल्ब जलता है। लेकिन उस परम पिता परमात्मा का पूरे संसार में एक ही बल्ब है जो कि पूरे संसार को रोशन करता है। इसलिए मैं कहता हूं कि बिना परम पिता परमात्मा के तो कुछ हो ही नहीं सकता। सूरज चांद सितारों का है कहां बिजली घर बना हुआ, जो पल भर को धोखा नहीं देता, कहां कनेक्शन जुड़ा हुआ। कोई खंबा तार नहीं, कोई बीच खड़ी दीवार नहीं, ऐसे धन निराकार प्रभु का करता क्यों दीदार नहीं। मित्रों, वो परम पिता परमात्मा हमारे और आपके बीच ही समाया हुआ है और हमारे और आपके बीच रह करके ही सारा खेल खेलता है। इस पूरी सृष्टि की रचना करके उसको संभालता भी है, किसको क्या चाहिए उसको वो भी पहुंचाता है। मित्रों, और कहा है आगे, अग्नि जल और वायु का प्रभु लेता नहीं किराया है, सर्दी गर्मी और वर्षा का कैसा चक्र चलाया है। मित्रों, आप अग्नि जल और वायु को यूज कर रहे हैं, क्या आप उस परमपिता परमात्मा को इसके बदले में कुछ दे रहे हैं? ये सभी परमपिता परमात्मा की देन है। इंसान ने अगर इनको पैदा किया तो परमात्मा ने उसको बुद्धि दी, ज्ञान दिया, तभी तो इंसान ने ये सब किया। कहते हैं कि इंसान ने हवाई जहाज बना के उड़ा दिया, उसने ट्रेन बना के चला दी। अरे भाई, इंसान को यहां पर रचना किस लिए की? इसीलिए की क्योंकि उसको विवेक, बुद्धि, ज्ञान ये सब सौंपा। इसके जरिए से तू नए नए आविष्कार कर। अगर भगवान हमें बुद्धि नहीं देगा तो हम क्या कर पाएंगे? आज भी लाखों लोग ऐसे हैं जो कि इंसान का जन्म तो ले लिया है, लेकिन उनकी बुद्धि नहीं है, पागल बने फिरते हैं, रोड पर नंगे घूमते हैं। वो क्यों नहीं आविष्कार कर सकता जो कि पागल बना घूमता है? इंसान वही कर सकता है जिस पर परम पिता परमात्मा की असीम कृपा है। मित्रों, कि अग्नि जल और वायु का प्रभु लेता नहीं किराया है, सर्दी गर्मी और वर्षा का कैसा चक्र चलाया है, जिसका कोई पारावार नहीं, लगा कहीं दरबार नहीं। इस अग्नि जल और वायु का या सर्दी गर्मी वर्षा का कोई टैक्स भरना पड़ रहा है आपको? बताइए। जिसका कोई पारावार नहीं, लगा कहीं दरबार नहीं, ऐसे धन निराकार प्रभु का करता क्यों दीदार नहीं। मित्रों, ऐसे परमपिता परमात्मा की खोज क्यों नहीं करता है जिसने हमारे लिए ये सारी चीजें सौंपी हैं, और फिर भी तू भटक रहा है, कभी इधर भाग रहा है, कभी इधर भाग रहा है, कभी कोई साधना कर रहा है, कभी किसी तंत्र मंत्र से जुड़ रहा है, लेकिन उस परम पिता परमात्मा की खोज नहीं करता जिसने तुझे भी बनाया और तेरे लिए जितने भी आवश्यकताओं की चीजें हैं वो भी बनाई। मित्रों, इसलिए मैं हमेशा आपसे यही कहूंगा कि आप कुछ भी करिए, तंत्र मंत्र से जुड़िए या कोई भी कार्य करिए, लेकिन उस परम पिता परमात्मा को मत भूलिए, क्योंकि जिस वक्त परम पिता परमात्मा की असीम कृपा हमारे ऊपर से हट जाएगी, हमारे सामने अनेकों अनेक संकट खड़े हो जाएंगे। कहते हैं कि कोई हमारा नहीं है। मित्रों, मैं ये साफ साफ कहता हूं, जब हमें कोई नजर नहीं आता तब हमें सिर्फ ऊपर वाला ही नजर आता है। जब सारा संसार हमें ठुकरा देता है तो हमें सिर्फ ऊपर वाला ही नजर आता है, और वही ऊपर वाला किसी न किसी रूप में आकर के हमारी मदद करता है और हमारे संकट को काटता है। मित्रों, इसलिए जो परमपिता का मंत्र है उसको आप हमेशा जाप करते रहिए। अगर जाप करेंगे तो आप हमेशा ईश्वर से जुड़े रहेंगे और ईश्वर आपको हमेशा सद्बुद्धि देगा और सत मार्ग पर चलाए रखेगा। मेरे गुरु ने यह भी कहा था कि बेटा अपने जीवन में एक नियम बना लो। वो नियम कौन सा? आप कोई भी धर्म करो, एक धर्म को अपना लो, एक कर्म को अपना लो। अगर आप हिंदू धर्म से हैं तो हिंदू धर्म के अनुसार किसी एक कर्म को अपना लो। अगर आप मुस्लिम धर्म से हैं तो मुस्लिम धर्म का कोई भी कर्म अपना लो। हमारे इस पृथ्वी पर भगवान राम, भगवान कृष्ण जैसे जो कि एक सतपुरुष होकर के चले गए मित्रों, जिन्होंने एक भगवान की उपाधि प्राप्त की, भगवान जैसी लीलाएं की और भगवान जैसी उन्होंने अपने मर्यादा में रहते हुए जीवन यापन किया। आज उन्हीं की कृपा से हमें बहुत बड़ी सीख मिलती है। भगवान राम से हमें मर्यादा में रहने की सीख मिलती है कि भगवान राम कौन कौन सी मर्यादा में रह करके अपना जीवन यापन किया, गरीबों का कैसे उद्धार किया, दुष्टों का कैसे संहार किया, परिवार में वो कैसे चले। उसी प्रकार भगवान कृष्ण से भी हमें प्रेम करने की सीख मिलती है। जैसे भगवान कृष्ण ने राधा से प्रेम किया, ऐसे ही आज स्त्री और पुरुष के अंदर जो प्रेम चल रहा है, आज उन्हीं भगवान श्री कृष्ण की देन है। उन्हीं से हमें सीख मिलती है कि हमको प्रेम करना चाहिए तो कैसा करना चाहिए। प्रेम राधा कृष्ण जैसा होना चाहिए, प्रेम कृष्ण और मीराबाई जैसा होना चाहिए, प्रेम भगवान राम और सबरी जैसा होना चाहिए। तब इस संसार में कुछ समझ में आता है कि हकीकत क्या है। मित्रों, मेरे गुरु ने जो कहा है कि बेटा अपने धर्म में रहते हुए एक कर्म को अपना लो। आप अगर कोई भी कर्म करना जानते हैं या कर सकते हैं तो उसे करिए। मेरे गुरु ने कहा, बेटा आप या तो चिड़ियों को चुगाइए, पक्षियों को आप दाना खिलाइए, या चींटियों को चुगाइए, या मछलियों को चुगाइए।
जीवन में ये कर्म करके हमेशा चलिए। मित्रों, मैंने तभी से अपनी गलतियों का एहसास करते हुए कान पकड़े और गुरु जी के चरण स्पर्श करते हुए और मैंने एक चींटियों को चुगाने का कार्य स्टार्ट कर दिया। आज भी बहुत सारे लोग सिटियों में मैंने देखा है कि अपनी छत पर पक्षियों को दाना पानी डाल देते हैं, एक बर्तन में पानी भर के रख देते हैं और वही दाना पानी आपके परिवार को हमेशा खुशहाल रखेगा। मित्रों, आपको पता है कि आपका दिया हुआ दाना पानी कितने पक्षियों के मुंह में जाता है और उनके अंदर से कहते हैं कि ईश्वर अंश जीव अविनाशी, ईश्वर का अंश हर किसी के अंदर है, पशु पक्षियों के अंदर है, हर इंसान के अंदर है, पेड़ पौधों के अंदर है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी। मित्रों, उन पक्षियों के अंदर भी ईश्वर का अंश है। जब उनके अंदर से ये दुआएं निकलेगी, आशीर्वाद मिलेगा, तो आप और आपका परिवार हमेशा खुशहाल रहेगा। आपके परिवार के सामने कभी भी कोई संकट नहीं आएगा और आएगा तो उनके प्रभाव से, उनके आशीर्वाद से सारे संकट क्षण मात्र में कट जाएंगे। इसलिए हर इंसान को अपने जीवन में एक कर्म को महत्व देना चाहिए। कर्म सबसे बड़ा है। कर्म करते हुए इंसान परम गति को प्राप्त होता है मित्रों। लेकिन नेक कर्म, सच्चे कर्म करते हुए, ये नहीं कर्म तो एक चोरी करना भी होता है, अगर गलत कार्य करेंगे तो अंदर पहुंचेंगे। इसलिए हमेशा एक अच्छे और नेक कर्म को महत्व दीजिए और कर्म करते हुए आप अपने जीवन को यापन करिए, आपके जीवन में कभी भी संकट नहीं आएगा। मित्रों, तब से मैंने गुरु के वचन को धारण करते हुए चींटों को चुगाने का काम स्टार्ट कर दिया और आज भी करता हूं। आप भी कोई ना कोई एक कर्म को अपनाइए जिससे कि आपके जीवन की सारी मुसीबतें क्षण मात्र में दूर होने लगे। मित्रों, और मेरे गुरु ने जो मंत्र बताया कि बेटा इस मंत्र का ब्रह्मा विष्णु महेश भी जाप करते हैं, सृष्टि के सभी देवी देवता भी जाप करते हैं, पूरा ब्रह्मांड उसका जाप करता है, उसका गुणगान करता है, तो आप भी इस मंत्र का जाप करिए। और वो मंत्र है सिर्फ ओम। उसको ओम भी कहते हैं, उसको सोहम भी कहते हैं। मित्रों, ये इतना चमत्कारी मंत्र है कि ओम नाम के अंदर सारी सृष्टि समाई हुई है। ओम नाम सबसे बड़ा, सब रत्नों की खान। मित्रों, उसके अंदर सारी सृष्टि की खान है। आप उस ओम मंत्र का जाप करिए। और ओम मंत्र का जाप कैसे करना होता है ये एक अच्छे गुरु से आप समझिए। हमारे जितने भी साधक हमारे से जुड़े हुए हैं, जो हमारे से दीक्षित हैं, उन सभी साधकों को पता होगा कि हम सर्वप्रथम जो ध्यान मंत्र का जाप कराते हैं वो कैसे कराते हैं, कौन से मंत्र का जाप कराते हैं मित्रों। इसलिए इस ओम को भी समझ लीजिए। ये ओम के अंदर सारी शक्तियां समाई हुई हैं।
ओम से ही सारी शक्तियों का समावेश हुआ है, वहीं से उत्पत्ति हुई है और लौट के उसी में समा जाती है। मित्रों, इस ओम को समझ लिया तो समझ लो आपकी सारी मुसीबतें क्षण मात्र में दूर हो जाएंगी। जितना आप इस मंत्र का जाप करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा और आपको परम गति की प्राप्ति होगी, आपको मोक्ष का द्वार मिलेगा, आपके जीवन के सारे अंधकार मिट जाएंगे। ये ओम या सोहम, आप इसका अंदाजा करके खुद देखिए। आप जब इस ओम मंत्र का जाप करेंगे, जब आप सांस को अपने अंदर खींचेंगे तो आप उस ध्वनि को पहचानने की कोशिश करिए, उसको जानने की कोशिश करिए। जब अंदर हमारे सांस जाएगी तो ओ की आवाज आएगी और जब सांस निकलेगी तो मां की आवाज आएगी। ऐसे ही अंदर जब सांस जाएगी तो सो की आवाज आएगी और जब बाहर निकलेगी तो हम की आवाज आएगी। मित्रों, सो हम ओम, इन मंत्रों का जाप करते करते, मंत्र एक ही है, चाहे कैसे भी समझ लो, ये भगवान शिव ने पार्वती को बताया था और पार्वती ने जगत कल्याण करने के लिए नारद जी को बताया था कि नारद जी, इस मंत्र का जाप करते करते हर इंसान परम गति को प्राप्त होता है, उसको मोक्ष मिलता है, उसके जीवन के सारे कष्ट मिट जाते हैं। मित्रों, अगर इस ओम, सोहम, हमसा, ये तमाम तरह के जो संस्थाएं हैं उन्होंने अपने अपने अनुसार बना दिया है, लेकिन मेन जो मंत्र है वो ओम ही है। इस ओम मंत्र को अपने गुरु से समझ करके और इस मंत्र का आप निरंतर जाप करिए और जाप करते करते आपको सारी शक्तियां अपने आप ही प्राप्त होने लगेगी। मित्रों, इस ओम मंत्र के जाप करने से ब्रह्मा विष्णु महेश तक आपकी सेवा में हाजिर हो जाएंगे और हमेशा हमेशा आपकी रक्षा करेंगे, क्योंकि इस मंत्र के अंदर इतनी बड़ी ताकत है कि पूरी सृष्टि के देवी देवताओं की कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहती है। इसलिए हमें और आपको हमेशा श्वास श्वास में इस हरि के ओम मंत्र का जाप करना चाहिए। और ओम मंत्र का जाप कैसे करते हैं, कैसे करना चाहिए, ये एक अच्छे गुरु के मार्गदर्शन में जाकर के समझिए। मित्रों, इस मंत्र की ताकत से आपके जीवन के सारे संकट क्षण मात्र में दूर होने लगेंगे और आप हमेशा परम गति को प्राप्त होंगे। आप एक नेक कर्म अपना लो और नेक कर्म करते हुए अपना जीवन यापन कर दो। मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपको कोई नरक में डालने वाला नहीं है। आप गुरु के द्वारा दिया गया ज्ञान उसको अपने कर्मों में समावेश करके अपने जीवन को यापन करिए। गुरु के द्वारा दिया गया मंत्र जो है उसका जाप करिए तो आपके जीवन में कभी अंधकार नहीं आएगा और आप परम गति को प्राप्त होंगे, आपको मोक्ष मिलेगा। मित्रों, इस संसार में इंसान जो भटक रहा है वो सिर्फ अपने कर्मों के परिणाम अनुसार भटक रहा है। क्यों? कर्म एक ऐसी चीज है, कर्म विख्यात है।
कर्म एक क्षमाशील है। अगर आप जैसा कर्म करेंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा। अगर नेक कर्म करेंगे तो आपको रास्ते में कोई कांटा भी नजर नहीं आएगा, आपकी रास्ता साफ होगी और आपके जीवन में कभी भी कोई भी परेशानी नहीं आएगी। और भैया, जब हम गलत कार्य करेंगे तो उसका हमें भुगतान भी यहीं पे करना पड़ेगा, कहीं बाहर नहीं। स्वर्ग नरक जो भी है वो सब यहीं पे है, कहीं बाहर नहीं है। कोई भी देवी देवता कोई आसमान में नहीं रहता, कोई जमीन के अंदर नहीं रहते। वो सभी देवी देवता ब्रह्मा विष्णु महेश सारे इंद्रादि, ये सारे देवी देवता हमारे और आपके बीच में ही रह करके हमारी रक्षा करते हैं और हमें दंड देते हैं। मित्रों, इसलिए हमें हमेशा ओम मंत्र को समझ करके और इसका गुणगान करना चाहिए, इसका जाप करना चाहिए। तो मित्रों, मैं आपसे आशा करूंगा कि आप एक अच्छे गुरु के शरण में जाकर के इस ओम मंत्र को जरूर समझेंगे और इसका जाप करके आप परम गति को प्राप्त जरूर होंगे। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आप इस मंत्र का तन मन धन से जाप करिए और अपने जीवन की हर परेशानी को दूर करिए। तो उम्मीद करता हूं कि मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलता हूं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।